हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class 12th physics NCERT chapter second में आज का टॉपिक है विद्युत धारिता किसे कहते हैं, विद्युत धारिता का मात्रक और विमेय सूत्र। तो पहले इसको समझने के लिए हम डायरेक्ट परिभाषा नहीं समझेंगे, कुछ बेसिक चीज़ें समझेंगे। जैसे मान लीजिए प्यारे भाइयों, जो विद्युत धारिता किस किस पर डिपेंड करता है? विभव और आवेश पर। अच्छा, विभव किस पर डिपेंड करता है? वो तो आवेश पर डिपेंड करता है, और जितना विभव होगा, जितना आवेश आवेश होगा, उसी का अनुपात कहलाता है विद्युत धारिता। उसको भी हम देखेंगे, लेकिन थोड़ा सा भी यहाँ पर यदि हम जैसे एक पात्र ले लेते हैं प्यारे भाइयों, और पात्र में हम यदि इसमें है ना द्रव मिला दें, यानी द्रव इसके अंदर डालें, वैसे वैसे इसका तल बढ़ता जाता है। जितना द्रव इसमें डालेंगे इसका तल उतना ही बढ़ता जाएगा। उसी प्रकार से एक आपके पास चालक है, ये आपके पास चालक पदार्थ है। इस चालक पदार्थ पर, इस चालक पदार्थ पर जितना हम आवेश देंगे, जितना आवेश देंगे उसके विभव में उतना ही वृद्धि होगी। जिस प्रकार से एक पात्र में द्रव डालने से उसके तल में वृद्धि होती है, उसी प्रकार से किसी चालक पर आवेश देने पर उसके विभव में वृद्धि होती है। चीज़ें क्लियर हो गई। मैंने क्या कहा कि प्यारे भाइयों, आपके पास एक पात्र है, उसमें जब आप द्रव डालते हैं तो उसका तल धीरे-धीरे बढ़ने लगता है। उसी प्रकार से ठीक किसी चालक में यदि हम आवेश देते हैं तो उसके विभव में वृद्धि होने लगती है। अर्थात किसी चालक में दिया गया जो आवेश है वो विभव में वृद्धि के अनुक्रमानुपाती होता है। चीज़ें क्लियर हो गई आपको कि विभव में वृद्धि क्यों हो रही है? क्योंकि हम किसी पदार्थ को आवेश दे रहे हैं। जितना उसको हम आवेश देंगे प्यारे भाइयों, जितना हम आवेश देंगे उतना ही उसके विभव में वृद्धि होगी। यानी ये आवेश है विभव के समानुपाती होता है। इतना आप क्लियर करके लिख सकते हैं कि जो आवेश होता है डिपेंड करता है विभव पर, या विभव जो होता है डिपेंड करता है आवेश पर। ठीक है, तो वही चीज यहाँ पर लिखा गया है कि किसी चालक को दिया गया आवेश उसके विभव में वृद्धि के अनुक्रमानुपाती होती है। यानी जितना ज़्यादा हम आवेश देंगे किसी चालक का विभव उतना ही वृद्धि होगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा लिखना है कि यदि किसी चालक का है ना, यदि किसी चालक का विभव कितना हो, चालक को क्यू आवेश दे रहे हैं, कितना आवेश, क्यू आवेश दे रहे हैं, ठीक है, तो क्यू आवेश देने पर उसके विभव में कितना वृद्धि हो जाता है, उसके विभव में कितना वृद्धि हम मान ली V की वृद्धि हो, लास्ट में परिभाषा भी समझेंगे, वृद्धि हो। तो हमने क्या पढ़ा अभी, जो विभव है किसके समानुपाती है, आवेश के। ये लो, जितना ज़्यादा आवेश देंगे उतना ही ज़्यादा विभव होगा। अब यदि हम इसको है ना समानुपाती को हटा दें यहाँ पर, तो प्यारे भाइयों एक नियतांक लग जाता है, जहाँ पे हम इसको सी मान के चलते हैं कि सी एक समानुपाती क्या है, नियतांक है, जहाँ आनुपातिक नियतांक भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर लिखना आपको, जहाँ सी एक आनुपातिक नियतांक है, जहाँ सी एक आनुपातिक नियतांक है। ओके, जहाँ सी एक क्या है, आनुपातिक नियतांक। इतना क्लियर हो गया कि विद्युत धारिता अपन परिभाषा निकाल रहे हैं। तो पहले हमने क्या कहा कि किसी भी चालक पर यदि आवेश देते तो उसके विभव में वृद्धि होती है, तो आवेश जो है विभव के वृद्धि के अनुक्रमानुपाती होता है प्यारे भाइयों। तो क्यू समानुपाती अनुक्रमानुपाती भी, जब अनुक्रमानुपाती हटाते हटाते हैं तो एक नियतांक लग जाता है, जहां पर एक सी नियतांक है जिसे चालक की विद्युत धारिता कहते हैं, जिसे चालक की क्या कहते हैं, जिसे चालक, जिसे चालक की विद्युत धारिता कहते हैं, विद्युत धारिता कहते हैं। इतना क्लियर हो गया आपका, क्या कहते हैं, विद्युत धारिता कहते हैं। इतना कंप्लीट हो गया। इसको हम समीकरण एक दे देते हैं, ये आपका समीकरण एक है। अब समीकरण एक से यहाँ पर हम, है ना, यदि कहें आपको कि यदि समीकरण एक में, यदि समीकरण एक में v बराबर एक रख दें, v बराबर एक रख दें तो q का जो मान है वो c के बराबर होगा, मतलब जो धारिता है वो आवेश के बराबर होगा। अब यहाँ से एक धारिता की परिभाषा निकल कर आ गई, किसी चालक की विद्युत धारिता आवेश के उस आंकिक मान के बराबर है जिसमें कि विभव में इकाई वृद्धि कर दे। ठीक है ना, चीजें क्लियर हो गई, विभव में इकाई वृद्धि कर दे। फिर से समझेंगे, किसी चालक की विद्युत धारिता, किसी चालक की विद्युत धारिता आवेश के उस आंकिक मान के बराबर होती है जो कि विभव में इकाई वृद्धि कर दे, मतलब उतना ही आवेश वो धारिता कहलाएगा जो कि विभव में इकाई वृद्धि करेगा। कितना कहलाएगा, क्या कहा हमने कि आपके पास क्या है, आपके पास चालक है तो उसमें जो धारिता का मान है वो किस आवेश के बराबर होगा, उस आवेश के बराबर होगा जो कि विभव में इकाई वृद्धि कर दे, जो कि विभव में इकाई वृद्धि कर दे। तो इतना आपको लिख लेना है कि अतः किसी चालक की विद्युत धारिता उस आवेश के आंकिक मान के बराबर होता है जो कि विभव में एकांक वृद्धि कर दे या इकाई वृद्धि कर दे। इतना ही चीज मैंने आपको कहा प्यारे भाइयों, यही आपका क्या है, यही आपका विद्युत धारिता है। अब एक चीज और हम लिख सकते हैं, जैसे हमने समीकरण एक दिया था और समीकरण एक से यदि हम कह दें, समीकरण एक से यदि हम सी का मान निकालें तो आएगा क्यू अपान भी। ठीक है, क्यू अपान भी समीकरण एक दे सकते हैं, यहाँ पर देख देखिए दिया हुआ है, तो सी बराबर क्यू अपान भी आ जाएगा। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सी बराबर क्यू अपान भी। यानी यहाँ पर आपसे कह दिया जाए कि विद्युत धारिता बराबर, विद्युत धारिता बराबर, तो आप सिंपल तरीके से कहेंगे कि आवेश की मात्रा, आवेश की मात्रा कितनी है, और प्यारे भाइयों या प्यारे छात्रों यहाँ पर विभव में वृद्धि, विभव में वृद्धि, ये दो चीज आपको क्लियर होना चाहिए कि आवेश की मात्रा कितनी है और विभव में कितना वृद्धि है, इनका रेशियो ही विद्युत धारिता कहलाता है। Q अपान V, Q अपान V, यानी किसी चालक में विद्युत धारिता उसके दिए गए आवेश की मात्रा और उसके विभव में वृद्धि के अनुपात के बराबर होता है। किसी चालक की विद्युत धारिता उस चालक पर दिए गए आवेश की मात्रा और उसके कारण जो विभव में वृद्धि होती है उसके अनुपात के बराबर होता है। इतना आप लिख सकते हैं, चीज़ें क्लियर है, इतना आप लिख लें जितना मैंने बताया कि प्यारे भाइयों किसी चालक की धारिता चालक को दिए गए आवेश और आवेश के कारण जो विभव में वृद्धि होती है उसके मान के बराबर होता है। इतना क्लियर हो गया। अब बात करते हैं मात्रक की। तो मात्रक आप आसानी से कह सकते हैं भैया कि आवेश का मात्रक क्या होता है, कूलाम होता है, और भी का मात्रक क्या होता है, वोल्ट होता है। तो इन दो मात्रक से अपन कूलाम प्रति वोल्ट के हिसाब से निकाल सकते हैं, ठीक है। या, या कि यहाँ पर हम एक फार्मूला लिख दें पहले, ठीक है। सी का मात्रक यदि निकालना चाहें, सी का मात्रक तो क्यू का मात्रक बटे वी का मात्रक, एक ऐसा भी मात्रक निकाल सकते हैं, कूलाम प्रति वोल्ट, कूलाम प्रति वोल्ट। ओके, इतना क्लियर हो गया। और आपको लिख लेना एसआई पद्धति में मात्रक, एसआई पद्धति में मात्रक तो क्या होगा प्यारे भाइयों, एसआई पद्धति में मात्रक होता है फैरड। क्या होता है, फैरड होता है। ये चीज आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। एसआई पद्धति में मात्रक होता है फैरड। अब कुछ चीजें मैं यहाँ पर आपको लिखा रहा हूँ जिसको आपको नोट डाउन करते चलना है। कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में आ जाता है एक मिली, मिली में तीन जीरो होता है, एक मिली फैरड है ना, एक मिली फैरड मतलब एक मिली फैरड बराबर कितना होता है प्यारे भाइयों, तो तीन जीरो होता है दस घाते माइनस तीन फैरड। ये चीज आपको लिखते चलना है। यदि मैं आपसे कह दूं कि एक माइक्रो फैरड, एक माइक्रो फैरड, फैरड माइक्रो में छः होता है, एक आपका माइक्रो फैरड है तो ये होता है दस के घाते माइनस छः फैरड, दस घाते माइनस छः फैरड। यदि आपका आ जाए एक नैनो फैरड, एक नैनो फैरड, एक नैनो फैरड, तो एक, अ, नैनो का एन फैरड बराबर नैनो में नौ होता है, नैनो में नौ, ऐसा याद करना है आपको। पीको, पीको में होता है पंद्रह, तो यदि आ जाए एक पीको, सॉरी बारह होता है, एक पीको फैरड, एक पीको फैरड तो दस घाते माइनस बारह फैरड, ये याद कर लेना आपको। और इसमें इतना ही सीखना था अपने को कि विभव किसे कहते हैं, विभव का मात्रक, और यहाँ पर आप लोगों ने, अ, परिभाषा भी, सॉरी विद्युत धारिता किसे कहते हैं, विद्युत धारिता का मात्रक और परिभाषा है ना, इससे संबंधित कुछ आंकिक प्रश्न में ये आपको काम में आएगा प्यारे भाई, और ऑब्जेक्टिव में कभी-कभी पूछा जाता है, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें और अच्छा से तैयारी शुरू कर दें आप लोग। अभी तक यदि आपने नहीं पढ़ा है तो चैनल में जाकर के प्लेलिस्ट देखें, वहाँ पर सभी वीडियो आपको मिल जाएंगे और आप लोग बेहतरीन तैयारी करें। ओके प्यारे भाइयों, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।